नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand पंचायत स्वयंसेवक संघ ने किया नंग धड़ंग प्रदर्शन। पंचायत सचिवालय के स्वयंसेवकों ने पांच सूत्रों मांगों को लेकर सत्ताधारी दल झामुमो के दफ्तर के सामने नंग धड़ंग प्रदर्शन किया। इससे पहले स्वयंसेवकों ने झामुमो दफ्तर के बाहर मार्च निकाला। हाथों में तख्तियां थी जिन पर लिखा था कि युवाओं को ठगना बंद करो, उचित मानदेय देना होगा। राज्य स्तरीय पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक संघ के चंद्रदीप कुमार ने बताया है कि पूरे राज्य में स्वयंसेवकों की संख्या अठारह हजार है। इन नंग धड़ंग प्रदर्शन में हजारों स्वयंसेवक शामिल हुए हैं। एक प्रतिनिधिमंडल अपनी मांगों से झामुमो के प्रतिनिधि को दोबारा अवगत कराएगा। स्वयंसेवकों ने Hemant सरकार पर वादा खिलाफी का आरोप लगाया है। उनका कहना है कि रघुवर दास सरकार के कार्यकाल में साल 2016 में उनकी बहाली हुई थी, तब पंचायतों में विकास कार्यों के लिए उन्हें अच्छा खासा इंसेंटिव मिलता था। जन्म प्रमाण पत्र, पीएम आवास योजना, मृत्यु प्रमाण पत्र और राशन कार्ड में नाम जोड़ने और गलत नाम को हटाने के बदले इंसेंटिव मिलता था, लेकिन अब इंसेंटिव पर भी आफत हो गई है। सरना कोड के लिए Ranchi में महाजुटान। सरना धर्म कोड के लिए देश विदेश के आदिवासी Jharkhand की राजधानी Ranchi में जुट रहे हैं। 8 नवंबर को ऐतिहासिक मोराबादी मैदान में आदिवासी समाज के लाखों लोगों के एकत्र होने की बात पूर्व सांसद सालखन मुर्मू ने कही है। मंगलवार को पत्रकारों को संबोधित करते हुए आदिवासी सेंगेल अभियान के प्रमुख सालखन मुर्मू ने कहा है कि आदिवासियों का भी अपना अलग राष्ट्र होना चाहिए, इसका केंद्र बिंदु Jharkhand होगा। हालांकि उन्होंने जोड़ा है कि मैं अलग देश की मांग नहीं कर रहा हूं, लेकिन हम प्राकृतिक पूजक आदिवासियों के लिए अलग राष्ट्र चाहते हैं। उन्होंने कहा है कि अगर हमें सरना धर्म कोड नहीं मिला तो आदिवासियों का अस्तित्व खतरे में पड़ जाएगा। 3 दिसंबर को Ranchi में जुटेंगे राज्य के रसोईया एवं संयोजिका संघ। Jharkhand प्रदेश विद्यालय रसोईया संयोजिका अध्यक्ष संघ 3 दिसंबर को Ranchi के मोराबादी मैदान में जुटेगा। इसको लेकर प्रखंड स्तरीय बैठक गोड्डा प्रखंड के पूर्वी क्षेत्र सरौनी के उत्क्रमित मध्य विद्यालय घाट बंका के प्रांगण में आयोजित की गई। इसकी अध्यक्षता जिला अध्यक्ष बबीता कुमारी आनंद ने किया है। जिला अध्यक्ष बबीता कुमारी आनंद ने बताया है कि 3 दिसंबर को मोराबादी मैदान Ranchi में Jharkhand प्रदेश के सभी जिलों की रसोईया एवं संयोजिका का महाजुटान होगा। इस महाजुटान की सफलता के लिए गोड्डा जिले के सभी प्रखंडों में बैठक आयोजित की जा रही है। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन को बतौर मुख्य अतिथि सादर आमंत्रित किया गया। इस महासम्मेलन में गिरिडीह के विधायक सुदीप कुमार सोनू, बड़कागांव के विधायक अंबा प्रसाद, बगोदर के विधायक विनोद सिंह, बहरागोड़ा के विधायक समीर कुमार मोहंती को भी बतौर विशिष्ट अतिथि आमंत्रित किया जाएगा।
Jharkhand में बड़ी संख्या में शिक्षक की बहाली 6 दिसंबर से पहले आवेदन। विद्या विकास समिति और वनांचल शिक्षा समिति की ओर से सरस्वती शिशु विद्या मंदिर के नाम से Jharkhand में संचालित विद्या भारती के स्कूलों में बड़ी संख्या में शिक्षकों की बहाली होने जा रही है। इसके लिए 24 दिसंबर को Jharkhand के अलग अलग केंद्रों पर लिखित परीक्षा ली जाएगी। बता दें, लिखित परीक्षा के बाद साक्षात्कार होगा। उच्च स्तर योग्यताधारी को वरीयता दी जाएगी। वहीं विद्या विकास समिति Jharkhand के प्रदेश सचिव अजय तिवारी ने कहा है कि विद्या भारती की ओर से Jharkhand में 214 विद्यालय संचालित हैं, जिनमें से लगभग 150 विद्यालयों में अलग अलग विषयों के शिक्षकों की बहाली की जाएगी। जिनकी नियुक्ति होगी उन्हें किसी भी स्कूल में भेजा जा सकता है। प्रदेश सचिव ने कहा है कि प्राथमिक शिक्षक पीआरटी पद के लिए अंग्रेजी, विज्ञान और संगणक विषयों में बहाली की जाएगी। वहीं प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक टीजीटी पद के लिए हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, गणित, रसायन व भौतिकी विषयों के लिए शिक्षकों की जरूरत है। वहीं पोस्ट ग्रेजुएट शिक्षक पीजीटी पद के लिए अंग्रेजी, गणित, रसायन, अर्थशास्त्र, शारीरिक शिक्षा एवं लेखाशास्त्र के शिक्षकों की जरूरत है। धनतेरस व दीपावली में Jharkhand मौसम अपडेट। Jharkhand में धनतेरस व दीपावली पर मौसम साफ रहेगा। मौसम शुष्क रहने की संभावना व्यक्त की गई है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक 11 नवंबर को Ranchi समेत पूरे Jharkhand में मौसम का मिजाज बदल सकता है। इस दौरान आसमान में बादल छाए रह सकते हैं, लेकिन बारिश की संभावना नहीं है। मौसम को लेकर कोई चेतावनी भी जारी नहीं की गई। 13 नवंबर तक राज्य में मौसम साफ रहेगा। बता दें, Jharkhand में 13 नवंबर तक बारिश का असर नहीं है। आसमान मुख्यतः साफ रहेगा और मौसम शुष्क रहने की संभावना है। Jharkhand में 40 प्रतिशत मरीज ओरल कैंसर की चपेट में। Jharkhand में प्रति एक लाख की आबादी में 70 लोग कैंसर से पीड़ित हैं। इसमें 40 फीसदी मरीज तंबाकू या उसके उत्पाद का उपयोग करने की वजह से ओरल कैंसर की चपेट में आते हैं। बता दें, एन एफ एच एस पाँच के आंकड़े के अनुसार Jharkhand में सैंतालीस पॉइंट चार फीसदी पुरुष और आठ पॉइंट चार फीसदी महिलाएं तंबाकू का सेवन किसी न किसी रूप में करते हैं। यही वजह है कि राज्य में ओरल कैंसर से पीड़ितों की संख्या में तेजी से वृद्धि हो रही है। हालांकि जागरूकता और समय पर स्क्रीनिंग से कैंसर जैसी जानलेवा बीमारी को आसानी से हराया जा सकता है। राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस पर विशेष रिपोर्ट दी गई है। बता दें, राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस पर वर्ष 2023 का थीम है क्लोज द केयर गैप. इसका मतलब है कि कैंसर मरीजों की देखभाल में समानता नहीं बरती जाती है। कैंसर मरीजों की देखभाल में अक्सर भेदभाव किया जाता है।
लातेहार के चंदवा थाने के चौकीदार की गोली मारकर हत्या। Jharkhand के लातेहार जिले के चंदवा में मंगलवार की दोपहर बाद स्थानीय थाना में कार्यरत चौकीदार मोहम्मद सदीक अंसारी के अज्ञात लोगों ने गोली मारकर हत्या कर दी। घटना चंदवा मालक मैकलुस्कीगंज पथ स्थित दुबी पेट्रोल पंप के समीप की है। सदीक मालहन पंचायत के चौकीदार थे। इसके विरोध में लोगों ने सड़क जाम कर दी। जानकारी के अनुसार मंगलवार की दोपहर बाद वे अपनी बाइक से थाने के काम को लेकर मालहन गांव गए थे। यहां से लौटने के क्रम में उस स्थान पर अज्ञात अपराधियों ने गोली मारकर उनकी हत्या कर दी। सत्रह साल बाद आदिवासियों को मिलेगा वन पट्टा। Jharkhand सरकार ने सोमवार को अबुआ वीर अबुआ दिसोम अभियान की शुरुआत की है। इस अभियान के तहत आदिवासियों को वन पट्टा दिया जाएगा। इस अवसर पर मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि राज्य में वन अधिकार अधिनियम 2006 के अंतर्गत जो कार्य बहुत पहले होनी चाहिए थे, कहीं न कहीं उस काम की शुरुआत आज उनकी सरकार अबुआ वीर अबुआ दिसोम अभियान के रूप में कर रही है। वन अधिकार अधिनियम के लागू हुए लगभग 17 से 18 वर्ष होने जा रहे हैं, लेकिन Jharkhand में इस अधिनियम की गंभीरता को नज़रअंदाज किया गया। मुख्यमंत्री ने कहा है कि कई चुनौतियों के बाद आज उनकी सरकार वन अधिकार अधिनियम को एक मुहिम के तौर पर शुरू कर रही है। Jharkhand हाई कोर्ट ने आईपीसी की धारा चार सौ अंठानवे ए के दुरुपयोग पर जताई चिंता। Jharkhand हाई कोर्ट ने एक याचिका की सुनवाई करते हुए आईपीसी की धारा चार सौ अंठानवे ए के दुरुपयोग पर चिंता जाहिर की है। कोर्ट ने कहा है कि कानून के इस प्रावधान का असंतुष्ट पत्नियों द्वारा ढाल के बजाय एक हथियार के रूप में गलत तरीके से इस्तेमाल किया जा रहा है। भारतीय दंड संहिता की यह धारा किसी महिला को पति और ससुराल के लोगों द्वारा प्रताड़ित करने के मामले में लगाई जाती है, लेकिन देखा जा रहा है कि महिलाएं मामूली मुद्दों पर आवेश में आकर इस धारा के तहत मामला दर्ज करा रही हैं। कोर्ट ने कहा, हाल के वर्षों में वैवाहिक विवादों में अभूतपूर्व वृद्धि हुई है और ऐसा प्रतीत होता है कि कई मामलों में आईपीसी की धारा चार सौ अंठानवे ए का दुरुपयोग किया जा रहा है। सेतु के नामांकन पर सियासत। dumka में मयूराक्षी नदी पर बने राज्य के सबसे लंबे सेतु के नामांकन का मामला गरमाने लगा है। यह सेतु अब सियासत का हिस्सा बन गया है। Hemant सरकार ने इसका नाम दिसोम गुरु शिबू सोरेन सेतु रखने की घोषणा कर दी है, लेकिन प्रशासन की तरफ से अमलीजामा पहनाए जाने की प्रक्रिया पूरी होने से पहले ही पुल के दोनों ओर बाबा तिलका मांझी सेतु लिखा कर कई होर्डिंग लगा दिया गया है। इसकी वजह से सेतु के नामांकन का मामला सेंसेटिव हो गया है।
देश के सबसे बड़े तितली पार्क का Ranchi में उद्घाटन। देश के सबसे बड़े तितली पार्क का उद्घाटन Ranchi के ओरमांझी चिड़ियाघर में किया गया। इस अवसर पर वन एवं पर्यावरण विभाग के सचिव एवं खियागते सहित कई वरिष्ठ अधिकारी मौजूद रहे। कार्यक्रम में संबोधित करते हुए सचिव एल खियागते ने कहा है कि भारत का सबसे बड़ा तितली पार्क Ranchi में बना है, यह काफ़ी गर्व की बात है। वन एवं पर्यावरण विभाग के सचिव एल खियागते ने कहा है कि तितली पार्क बनने से बच्चे यहाँ मनोरंजन के साथ साथ प्रकृति में रहने वाले विभिन्न जीव जंतुओं के बारे में जान सकेंगे और उनके संरक्षण के प्रति गंभीर हो पाएंगे। ईडी अधिकारियों के खिलाफ जेल में बैठकर साजिश मामला। बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा में बंद जमीन घोटाला और मनी लॉन्ड्रिंग के आरोपियों द्वारा ईडी के अफसरों के खिलाफ रची जा रही साजिश मामले पर Jharkhand हाईकोर्ट ने ईडी को सीलबंद रिपोर्ट पेश करने को कहा है। दरअसल यौन शोषण पीड़िता सुषमा बड़ाइक मामले की सुनवाई चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्रा के खंडपीठ में हो रही थी। सुनवाई के दौरान सुषमा बड़ाइक की ओर से बताया गया कि उनकी सुरक्षा के लिए मिले कांस्टेबल ही उन्हें धमका रहे हैं। इसी क्रम में जेल से ही मनी लॉन्ड्रिंग के आरोपियों द्वारा ईडी के अधिकारियों को धमकाने का मामला उठा। इस पर कोर्ट ने ईडी से सीलबंद रिपोर्ट मांगी है। Jharkhand के किसानों पर आया बड़ा संकट, कृषि विभाग परेशान। Jharkhand में कई जिलों के किसानों को सूखे के बाद अब धान में बीमारी की मार झेलना पड़ रही है। राजधानी सहित संताल परगना के कई जिलों में खेतों में लगी धान की बाली काली हो जा रही है। इससे किसान परेशान हैं। किसानों ने इसकी शिकायत कृषि विभाग से भी की है। कृषि विभाग के पौधा संरक्षण विभाग ने इस मुद्दे पर कई जिलों के कृषि पदाधिकारियों से बात की। किसानों से निरंतर संपर्क में रहने का निर्देश दिया। सबसे अधिक असर साहेबगंज और dumka जिले में देखा जा रहा है। वहीं राजधानी के पंचपरगना वाले इलाके में भी ज़्यादा शिकायत मिल रही है। हेमंत सोरेन पर भड़के बाबूलाल, दी फ्री की सलाह। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने Jharkhand सीएमओ पर आरोप लगाया है। उन्होंने कहा है कि Jharkhand सीएमओ के इशारे पर पुलिस के कुछ आला अधिकारियों द्वारा Ranchi सिटी एसपी पर काफ़ी दबाव बनाया जा रहा है। बाबूलाल मरांडी ने अपने एक्स हैंडल पर लंबा चौड़ा ट्वीट करते हुए ये आरोप लगाया। आप ट्वीट की लंबाई को इस बात से समझ सकते हैं कि इसमें कुल मिलाकर पाँच पैराग्राफ है। मरांडी ने अपनी पोस्ट में ईडी, गृह मंत्री कार्यालय, प्रधानमंत्री कार्यालय, Jharkhand पुलिस और Ranchi पुलिस को भी मेंशन किया है। अति विश्वसनीय जानकारी के अनुसार Jharkhand सीएमओ के इशारे पर पुलिस के कुछ आला अधिकारियों द्वारा Ranchi सिटी एसपी पर काफ़ी दबाव बनाया जा रहा है। दबाव बनाया जा रहा है कि किसी भी तरह कुछ दर्ज मामलों में ईडी के कुछ चुनिंदा अधिकारियों को आदिवासी उत्पीड़न मामलों में अभियुक्त बनाया जाए।
पलामू के किसानों के लिए बुरी खबर, मोहम्मदगंज भीम बराज नहर से नहीं मिलेगा पानी। पलामू के किसानों के लिए बुरी खबर है, किसानों को मोहम्मदगंज भीम बराज नहर से रबी फसल की सिंचाई के लिए पानी नहीं मिलेगा। इस कारण Jharkhand और बिहार के सीमावर्ती क्षेत्र के हजारों किसान प्रभावित होंगे। बता दें, Jharkhand और बिहार का सीमावर्ती इलाका लगातार सुखाड़ से जूझ रहा है। सीमावर्ती इलाकों में बारिश अच्छी नहीं हुई है, नतीजतन धान की अच्छी पैदावार नहीं हुई। वहीं एक बार फिर से किसानों के लिए बुरी खबर है, रबी फसल की सिंचाई के लिए किसानों को पानी नहीं मिलेगा। इस कारण Jharkhand के पलामू और बिहार के गया और औरंगाबाद के किसान प्रभावित होने वाले हैं। पंद्रह लाख का माओवादी सब जोनल कमांडर नवीन यादव किया सरेंडर। Jharkhand के चतरा में पंद्रह लाख के इनामी माओवादी सब जोनल कमांडर नवीन यादव ने मंगलवार को पुलिस के समक्ष आत्मसमर्पण कर दिया है। हालांकि पुलिस इसकी पुष्टि नहीं कर रही है। बताया जा रहा है कि वह लातेहार जिले के बुढ़ा पहाड़ क्षेत्र में सब जोनल कमांडर के रूप में जिम्मेवारी संभालता था। इसके सरेंडर करने से प्रतिबंधित नक्सली संगठन माओवादी को बड़ा झटका लगा है। धन्यवाद।